तो लास्ट lecture में हम लोग blood and blood grouping system अच्छे से पढ़कर आए हैं। आज हम देखेंगे कि ब्लड की क्लॉटिंग कैसे होती है। जब आपको कभी चोट लगी होगी तो आपने देखा होगा एक रेडिश ब्राउन कलर का एक क्लॉट बन जाता है उस स्पॉट पर जहाँ पर आपको कहीं चोट लगी थी या खून बहा था। That is your blood clot, या फिर इसे हम कोएगुलम भी कहते हैं। ये बनने की जो प्रोसेस है, आपकी ब्लड बॉडी के अंदर जब तक ब्लड है वो कोएगुलेट नहीं हुआ है, जैसे ही बाहर आया वो कोएगुलेट हुआ है। इस प्रोसेस को आपको पढ़ना है इन Blood coagulation. तो देखिए, जैसे ही मान लीजिए आपको छोटी सी चोट लगी है ना, मतलब चोट लगी है तो क्या हुआ है कि कहीं आपकी जो, मान लीजिए एक ये स्किन है आपकी, आपका ये हाथ है, यहाँ पर आपको लगी चोट, तो यहाँ पर जो सेल्स थी या ब्लड सेल्स थी वो रप्चर हो गई एंड बहुत ज़्यादा खून बहने लगा, खून बहने लगा। और आप देखोगे थोड़ी देर के बाद में ये खून जो बहना है ये रुक जाएगा एंड उस पोजीशन पर या उस एंड पर यहाँ पर एक क्लॉट बन जाएगा। तो ये जो प्रोसेस है ना ब्लड क्लॉटिंग की, वो आपको पढ़नी है। तो होता क्या है, देखिए मान लीजिए आपको छोटी सी एक चोट लग गई और खून बहना हो गया स्टार्ट। अब बॉडी ये जानती है ब्लड लॉस हमें करना नहीं है, तो उसके लिए हमें उसे रोकना है और किसी भी चीज़ को रोकने के लिए वहाँ पर हमें चाहिए सपोर्ट। तो सपोर्ट ब्लड यही कर सकता है कि बहुत सारे ऐसे ऐसे फाइबर्स बना ले, ऐसा जाल बिछा ले जिसके अंदर जैसे ही ब्लड के सेल्स भाग भाग कर बाहर फैल रहे हों वो यहाँ पर फंस जाएं और अटक कर रह जाएं। ये वाला मैकेनिज्म बनाता है आपकी बॉडी। बहुत सारे फाइबर्स का ऐसे नेटवर्क बन जाएगा जहाँ पर डेड ब्लड सेल्स फंस जाएंगे और फिर आगे जब रास्ता ही बंद हो गया तो ब्लड बहना रुक जाएगा। कभी-कभी आपने बचपन में ये किया भी होगा कि उस क्लॉट को हटा दिया, फिर से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, फिर दोबारा क्लॉट बन जाता है। तो ये जो प्रोसेस है, करना इसमें सिंपल ये है, ये फिजिक्स लगानी है, यहाँ पर ऐसे नेटवर्क बना देना है, अब इसके अंदर सेल्स फंस जाएंगे और प्लस बस जो फ्लो ऑफ ब्लड है या जो आपका लॉस ऑफ ब्लड है वो रुक गया। अब ये जो प्रोसेस है ये हो कैसे रही है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो फाइबर्स बनते हैं ना बेटा, फाइबर्स जो बन के आ रहे हैं, मैंने आपको बताया था जब मैंने ब्लड पढ़ाया था, आपके ब्लड में कुछ क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। एक्टिव कब होते हैं? जब कहीं आपका ब्लड लॉस हो रहा होता है। एंड प्लेटलेट्स भी आपके Blood coagulation के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, वहाँ मैंने आपको बताया था। तो होता क्या है, आपकी जो प्रोसेस है, ये जो फाइबर्स है ना, ये फाइबर्स के बनने की जो प्रोसेस है, इसे हम कहते हैं कैस्केड प्रोसेस। कैस्केड प्रोसेस। इस कैस्केड प्रोसेस में बनेंगे आपके पतले पतले से फाइब्रिन जो कि ऐसे जमा हो जाएंगे उस जगह पर और वहाँ पर ब्लड सेल्स आके रुक जाएंगी और आपका जो क्लॉट है वो फॉर्म हो जाएगा। ये कैस्केड प्रोसेस आपको पढ़नी है। होता क्या है, जो आपकी प्लेटलेट्स हैं, जैसे ही आपको चोट लगी और खून बहना स्टार्ट हुआ, आपकी जो प्लेटलेट्स हैं ये एक एंजाइम रिलीज करती हैं जिसका नाम है थ्रोम्बोकाइनेस।
ठीक, थ्रोम्बोकाइनेज सबसे पहले रिलीज होगा बाय प्लेटलेट्स। जैसे ही ये थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज हुआ, आपके ब्लड प्लाज्मा में भी कुछ क्लॉटिंग फैक्टर प्रेजेंट है जो कि इनएक्टिव फॉर्म में है, एंड प्लाज्मा में प्रेजेंट है प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन इन प्लाज्मा। ये बात आपको पता होनी चाहिए कि कहाँ क्या प्रेजेंट है। प्लेटलेट्स रिलीज करवा रही हैं थ्रोम्बोकाइनेज एंड प्रोथ्रोम्बिन प्रेजेंट है आपके प्लाज्मा में, जो कि in response to thrombokinase convert हो जाता है थ्रोम्बिन में। And this is the clotting factor thrombin. Thrombin inactive form में प्रेजेंट होता है, मतलब प्रोथ्रोम्बिन में प्रेजेंट होता है इन ब्लड प्लाज्मा। एंड यही थ्रोम्बिन अब एक्टिवेट करेगा जो आपके फाइब्रिनोजन प्रेजेंट हैं, फाइब्रिनोजन, फाइब्रिन को प्रोड्यूस करने वाली चीज़ें, उनसे बनवाएंगे ये फाइब्रिन। तो हुआ क्या, आपको टोटली फाइबर्स ही तो बनवाने हैं, फाइब्रिन बनवाने हैं, वो बनेंगे फाइब्रिनोजन से। फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन बनवाएगा कौन, थ्रोम्बिन। और थ्रोम्बिन भी प्रेजेंट है in inactive form in plasma, in, in the form of prothrombin. And इस प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कौन करवा रहा है, थ्रोम्बोकाइनेज। एंड ये थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज किससे हुआ है, प्लेटलेट से, जो कि at the time of injury release हुआ है। मैंने आपको बताया था प्लेटलेट्स में भी आपके क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं एंड प्लाज्मा में भी क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं, वो यही है थ्रोम्बोकाइनेज एंड प्रोथ्रोम्बिन। जो आपके फाइब्रिन बनकर तैयार हो गए, अब क्या होगा, ये फाइब्रिन आएंगे इस तरीके से, ये आ जाएंगे एंड यहाँ पर डेड सेल्स कलेक्ट हो जाएंगे और बस आपका कोएगुलम बन जाएगा। NCERT में ये चीज़ उल्टी लिखी हुई है, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ बताया गया है, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत आ जाती है। ये प्रोसेस आप इस तरीके से लिख लीजिएगा, this process of formation of fibrin, इसको हम लोग कैस्केड प्रोसेस कहते हैं, इसको भी आप नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। जस्ट इतना सा है आपका Blood coagulation. इसके बाद में ब्लड का हमने सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, ब्लड की सेल्स पढ़ ली हमने, ब्लड का कॉम्पोजिशन पढ़ लिया हमने। इसके बाद में हमने ब्लड जब पढ़ लिया तो ब्लड की ग्रुपिंग भी पढ़ ली, आर एच फैक्टर भी पढ़ लिया, उससे होने वाली प्रॉब्लम भी पढ़ ली, Blood coagulation भी पढ़ लिया। जो सेकेंड फ्लूइड है आपका, जैसे मैंने आपको बताया Body fluids एंड circulation है, तो फ्लूइड में हम ब्लड पढ़ रहे थे। जो सेकेंड फ्लूइड है मैंने आपको बताया था Lymph भी होता है, अभी हमें पढ़ना है Lymph, और बहुत ही ईजी है, बहुत ध्यान से समझिएगा Lymph बनता कैसे है, ठीक है। जो आपकी बॉडी है बेटा, जो आपकी बॉडी है वहाँ पर देखिए इस तरीके से सेल्स लगे हुए हैं, ठीक है, इस तरीके से सेल्स हैं आपकी बॉडी में। एंड आपको ये बात पता है कि जो पतली पतली सी ब्लड वेसल्स होती हैं वो जाती हैं और हमारे सेल्स को न्यूट्रिशन देती हैं, ये बात भी हमें पता है। इनके अगल बगल में ब्लड वेसल्स हैं जो कि इनको न्यूट्रिशन दे रही हैं। इतनी बात क्लियर है। होता क्या है, ये जो आपका ब्लड है ना, ये जैसे ही जा रहा होता है तो इसके पास में ऑक्सीजन भी है, इसके पास में ग्लूकोज भी है, इसके पास में कई सारी चीज़ें प्रेजेंट हैं। तो ये सारी ये किसको दे रहे हैं? सेल्स को। होता क्या है, जैसे ही ये ब्लड जा रहा होता है या बह रहा होता है तो इस टाइम पर कुछ वाटर के मॉलिक्यूल्स, कुछ स्मॉल मॉलिक्यूल्स इससे लीक हो जाते हैं ब्लड सेल्स से, और ये लीक होके सेल्स के बीच में ऐसे भरे हुए हो जाते हैं। तो जब ये सेल्स के बीच में भर जाता है तो in between cells and tissues जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसे हम कहते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। इंटरस्टिशियल फ्लूइड मतलब कि यहाँ पर कुछ वाटर प्रेजेंट है, स्मॉल मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है प्रोटीन्स के, लार्ज मॉलिक्यूल्स नहीं होंगे, ये बात याद रखिएगा, स्मॉल मॉलिक्यूल्स और प्रोटीन, और कुछ आपकी लिम्फोसाइट्स भी प्रेजेंट होती हैं। ये सब लीक होकर बाहर आ जाती हैं और टिश्यू के साथ में बिल्कुल डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होती हैं। इस फ्लूइड को हम कहते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड, जो कि छनकर आया है ब्लड से ही। अब यहाँ पर इंटरस्टिशियल फ्लूइड प्रेजेंट है, अब हो गया एक्सचेंज ईजी। डायरेक्टली थोड़ी ना ये जो आपकी ब्लड की Lymph, ये जो आपकी ब्लड वेसल है डायरेक्ट थोड़ी ना ऑक्सीजन या ग्लूकोज दे रही है। ये जो ऑक्सीजन या ग्लूकोज है ये आता है इंटरस्टिशियल फ्लूइड में और फिर इसे यूज़ करती हैं ब्लड की सेल्स, एंड फिर यही सी ओ टू के फॉर्म में आता है इंटरस्टिशियल स्पेस में और ये ले जाती हैं आपकी ब्लड की सेल्स, या जो आपका ब्लड है वो ले जाता है। तो हो क्या रहा है, एक्सचेंज मीडियम कौन बना रहा है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। इतनी बात क्लियर है। अब थोड़े टाइम के बाद में इंटरस्टिशियल फ्लूइड हो जाएगा इम्प्योर, और जब ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड कलेक्ट हो जाएगा काफ़ी सारे अमाउंट में आपके टिश्यूज़ में, तो यहाँ पर पतली पतली से वेसल्स बनी हुई होती हैं इस तरीके से, वो इस इंटरस्टिशियल फ्लूइड को ले लेंगी एंड ये काफ़ी ज़्यादा नेटवर्क बना लेंगी आपस में, एंड जैसे ही ये इसको लेती जाएंगी तो वहाँ पर बन जाएंगी आपकी बड़ी बड़ी Lymph vessels, Lymph vessels. और अब जो इस इंटरस्टिशियल फ्लूइड को ले लिया है, अब इस फ्लूइड को हम कहते हैं ये है Lymph, इनके अंदर बह रहा है Lymph. जहाँ पर कोई भी आपकी जो Lymph वेसल्स हैं अटैच हो रही हैं एंड इस टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है, उन्हें हम कहते हैं Lymph नोड। इनके अंदर क्योंकि हमारी डब्ल्यू बी सीज भी प्रेजेंट हैं तो इम्यून रिस्पॉन्स के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, एंड नोड्स में ज़्यादातर हम लोग कंसीडर करते हैं कि इम्यून रिस्पॉन्स के लिए हमारा Lymph भी रिस्पॉन्सिबल है। एंड ये Lymph वेसल्स जब बहुत सारी आपस में कलेक्ट हो जाती हैं तो ये बन जाती हैं आपकी वेन्स में ओपन हो जाती हैं, जो कि वापस से प्योर करने के लिए लेकर जाएगी ब्लड को, and these will open into veins. Obviously blood vessel है, वेन्स, क्लियर है। तो जहां से Lymph फॉर्म हुई है एंड वेन्स तक जाने वाली है लार्ज Lymph वेसल, इसे हम कहते हैं lymphatic system, lymphatic system. And जो इसके अंदर फ्लूइड है इसे हम कहते हैं Lymph. एंड बना हुआ किससे है, वाटर, आपका जो ब्लड है उससे छनने के बाद में जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है वो कलेक्ट हो रहा है, that is your Lymph.
एंड इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बताऊं, जो Lymph है ना कई सारे हॉर्मोन्स को कैरी करता है, कई सारे हॉर्मोन्स को कैरी करता है। इसके अलावा यही जो आपका Lymph है कलरलेस होता है, first thing is this, colourless होता है। एंड इनके अंदर लिम्फोसाइट्स भी प्रेजेंट होती हैं, लिम्फोसाइट्स यानी कि वाइट ब्लड सेल्स जो कि इम्यून से रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, इम्यूनिटी के लिए। क्लियर। एंड ये जो Lymph है काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स को कैरी कर रहा है, न्यूट्रिएंट्स को कैरी करके चल रहा है, काफ़ी सारे हॉर्मोन्स को कैरी करके चल रहा है। एंड इसके अलावा जो आपके, अ, इंटेस्टाइन है वहाँ पर भी एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इस टाइप की विलाय, जो कि मैंने आपको बताया भी था। इस विलाय के अंदर एक वेसल प्रेजेंट होती है जिसे हम कहते हैं लैक्टियल, आपने क्लास टेंथ में पढ़ा भी होगा। वहाँ पर फैट का एब्जॉर्प्शन होता है। आपके ब्लड में कभी भी डायरेक्टली फैट का एब्जॉर्प्शन ना होकर Lymph वेसल में फैट का एब्जॉर्प्शन होता है एंड ये Lymph ही आपके फैट को एब्जॉर्ब करके कैरी करता है। तो एब्जॉर्प्शन ऑफ फैट भी होता है, तो ये फैट भी कैरी करता होता है। क्लियर। इतना जो है ये आपका सब कुछ Lymph के बारे में चीज़ें हैं बेटा, that is your Lymph and ये सारी चीज़ें ये कैरी कर रहा है। तो मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में कि कुछ मटेरियल का, कुछ न्यूट्रिएंट्स का जो, अ, circulation है वो Lymph भी कर रहा है, यही चीज़ें। तो लिम्फेटिक सिस्टम आपको Lymph कभी भी दिखाई नहीं देता क्योंकि कलरलेस होता है। इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है, कभी आपने देखा हो बाय चांस आपको कोई इंजरी ऐसी हुई हो जिसमें कुछ फ्लूइड सा रिलीज हुआ हो, that is your Lymph and that's all about your Lymph. Just इतना है, NCERT में छोटा सा पैराग्राफ दिया हुआ है, यही सारी चीज़ें उसमें मेंशन है। एक बार फिर से मैं बता देती हूँ, ब्लड वेसल्स जा रही हैं सेल्स के अराउंड, वहाँ पर काफ़ी सारा वाटर एंड कुछ small substances, large size protein नहीं होंगे, ये बात याद रखिएगा। कुछ small substances and lymphocytes leak हो जाती हैं एंड इंटरस्टिशियल फ्लूइड बना लेती हैं, उधर से ही एक्सचेंज मीडियम क्रिएट हो जाता है। जब ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट हो जाता है, ये कलेक्ट हो जाता है इन Lymph वेसल्स पतली पतली सी, फिर ये लार्ज साइज हो जाती हैं, जहाँ पर ये, अ, अटैच हो रही हैं उसे हम कहते हैं Lymph node, and large size Lymph vessel बन के ये ओपन हो जाती हैं इन वेन्स में। एंड इनके अंदर जो फ्लूइड है इसे हम Lymph कहते हैं। Lymph हार्मोन्स को कैरी करता है, कई सारे न्यूट्रिएंट्स को कैरी करता है, कलरलेस होता है, इसके अंदर लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट होती हैं जो कि इम्यून रिस्पॉन्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। एंड इसके अलावा ये फैट का भी एब्जॉर्प्शन करवाते हैं इन लैक्टियल्स। क्लियर, जस्ट इतना सा है आपका Lymph. ये आपके Body fluids यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं। एंड मैंने आपको बताया था कि जो आपका, अ, सर्कुलेटरी सिस्टम है तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें प्रेजेंट है, जैसे कि ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में ब्लड है, ब्लड वेसल है एंड क्या है, हार्ट। तो हमने ब्लड पढ़ लिया, Lymph भी पढ़ लिया, अब हमें देखनी है ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स कौन-कौन सी हैं, कितनी हैं। तो second thing is blood vessels. Blood vessels बेटा आपकी तीन हैं, artery, veins and capillaries. Heart से जो ब्लड लेकर जाएंगी, फ्रॉम हार्ट जो आ रही हैं, from heart, these are arteries. Heart के पास जो जाएंगी टुवर्ड्स हार्ट, ये है वेन्स एंड एक्सचेंज का काम कौन करवाएगा? कैपिलरीज। अब ये बनती कैसे हैं? देखिए हार्ट से बड़ी सी जाएगी एक आर्टरी, एओर्टा हार्ट से आ रही है एंड इसके पास में काफ़ी सारे अमाउंट में ऑक्सीजन मॉलिक्यूल हैं क्योंकि ये हार्ट से आ रही है। इन कॉमनली इसके पास में ये है। एंड ये क्या होगा, पतली पतली सी कैपिलरीज में डिवाइड हो जाएगी, जैसे छोटी छोटी सी आर्टेरियोल्स और फिर पतली पतली कैपिलरीज। कैपिलरीज में होता है एक्सचेंज, जैसे कि एक टिश्यू ने ऑक्सीजन ले लिया, सी ओ टू दे दिया, तो अब ब्लड हो गया इम्प्योर एंड ये कैपिलरीज बना के छोटी छोटी सी वेन्यूल्स बना लेती हैं और फिर ये बन जाती हैं मेजर वेन्स जो कि टुवर्ड्स हार्ट जा रही है in the form of vena cava. ये एक मैकेनिज्म होता है, आपकी ब्लड वेसल सारी इंटरकनेक्टेड है, ब्लड आपका कभी भी बहरा नहीं होता है इन टिश्यू, इस तरीके से पैक्ड रहता है। तो होता क्या है, जो आपकी आर्टरी हैं और जो वेन्स हैं एंड जो कैपिलरीज हैं, इन तीनों की विड्थ में और चीज़ें में डिफरेंसेस है। जैसे कि आर्टरीज की जो आपकी आउटर वॉल है वो काफ़ी थिक होती है, क्योंकि ब्लड पंप करना है, हार्ट से आ रही है पंप होकर, तो उसको थिक होना ज़रूरी है, मजबूत होना ज़रूरी है, काफ़ी थिक होती है। और क्योंकि इसकी वॉल थिक है तो अंदर की ल्यूमिन काफ़ी नैरो हो जाती है। समझ पा रहे हैं? अब मान लीजिए एक ये इतनी है, एक ये इतनी है, अब इसकी आउटर ही थिक हो गई तो अंदर की ल्यूमिन नैरो, इसकी आउटर ही थिन हो गई तो अंदर की ल्यूमिन ब्रॉड हो गई, नैरो हो जाती है। और जहाँ पर वॉल्यूम कम है तो वहाँ पर जो फ्लो है उसका प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, तो यहाँ पर ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होता है, ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होता है। तो होता क्या है, थिक होती है, स्मॉल ल्यूमिन होती है एंड ये बनी होती है स्मूथ मसल्स की, ठीक। एंड वहीं वेन को देखा जाए तो आउटर वॉल थिन होती है, लार्ज ल्यूमिन होगी एंड थिन होती है, जो मीडिया लेयर है, अंदर की जो लेयर है बीच की, वो थोड़ी सी थिन होती है। और जो थिक और थिन है वो मीडिया जो बीच, बीच की लेयर है वही बना रही होती है। एंड वहीं आपकी कैपिलरी की बात की जाए तो स्मॉल सी ल्यूमिन होती है, स्क्वैमस एपिथेलियम की कैपिलरी बनती है बस। मेन चीज़ आती है आर्टरी और वेन में आपको डिफरेंसेस पता होने चाहिए। जैसे आर्टरी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग वेसल, आ रही है और डिस्ट्रीब्यूट करती जा रही है, एंड वेन कलेक्ट करके लेकर जा रही है, सारा मटेरियल कलेक्टिंग वेसल है। पिंक कलर की होती हैं, ये रेड कलर की होती हैं। आर्टरी हमेशा डीप साइड होती हैं, वेन्स हमेशा ऊपर दिखती हैं। एंड जो ब्लड है वो हाई प्रेशर से जा रहा होता है इन आर्टरीज क्योंकि नैरो ल्यूमिन है, एंड वेन्स में थोड़ा सा लो प्रेशर से जा रहा होता है। दूसरा रीज़न ये भी है कि ये नीचे से ऊपर जा रही हैं हार्ट के पास और वो हार्ट से नीचे आ रही है, तो ग्रेविटी का भी रीज़न है। आर्टरी की वॉल स्ट्रॉन्ग, थिक और इलास्टिक होगी एंड इसकी वीक होगी, थिन होगी और नॉन इलास्टिक होगी। वहीं जो आपकी आर्टरीज हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही हैं and veins deoxygenated blood carry कर रही हैं। इसके अंदर कोई वॉल्स प्रेजेंट नहीं है क्योंकि ये ऊपर से डायरेक्ट नीचे आ रही है, बट वेन्स क्योंकि नीचे से कलेक्ट करके ब्लड को ऊपर लेके जा रही हैं तो बैक फ्लो रोकने के लिए इनके अंदर इस टाइप के वॉल्स प्रेजेंट है। जैसे ही ब्लड ऊपर गया इसको बंद कर देंगे, अब नहीं आना चाहिए, वापस से ना आ जाए, तो इसके पास में वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। ये मैंने थोड़ा सा फास्ट इसलिए बताया है क्योंकि क्लास नाइन्थ, टेंथ, एट्थ में आप बहुत पढ़कर आए हैं आर्टरी वेन के डिफरेंसेस। पल्मोनरी एंड वही है, देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि हार्ट से जो निकल कर आ रही हैं ये आर्टरी है, जो हार्ट में जा रही हैं ये वेन है। हार्ट से जो जा रही है टुवर्ड्स लंग्स वो भी तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है, वो भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है, बट वो आर्टरी है। एंड हार्ट से जो लेकर आ रही है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है, बट वो वेन है हार्ट की तरफ जो आ रही है। तो पल्मोनरी एंड, अ, पल्मोनरी को छोड़ करके बाकी जितनी भी आपकी आर्टरीज हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं एंड वेन डीऑक्सीजनेटेड। आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा जब आप circulation करेंगे, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं आता है तो। ये देख लीजिए, इस टाइप का भी बना हुआ है इसका एक डायग्राम, ये भी आप बना लीजिएगा, T S and this is. So this is all about your blood vessels, blood coagulation and plasma. Next lecture होना है हमारा circulation के बेसिस पर। Circulation हम वहाँ पर बहुत डिटेल में करेंगे। ह्यूमन हार्ट का स्ट्रक्चर, कितनी लेयर्स हैं, कितनी सारी चीज़ें हैं, बहुत ही अमेजिंग डायग्राम बनाकर देखेंगे और जो आपका हार्ट है वो आप बहुत अच्छे से समझ भी पाएंगे वहाँ पर। क्लियर? तो अभी के लिए आपको क्या करना है, NCERT पढ़नी है डिटेल में, जितना अभी तक हो चुका है उसे बहुत अच्छे से रिवाइज करना है। मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Thank you.